तो दोस्तों यह मेरे पास आज रियल मी बड्स T110 ट्रूली वायरलेस इयरबड्स और इस इयरबड में काफी सारे यूजर को वन साइड नौट वर्किंग का प्रॉलम आ रहा है यानि कि उनका जो एक साइड का इयरबड है वो वर्क नहीं करता है किसी का लेफ्ट साइड का इ इयरबड है वो वर्क नहीं करता है तो आज किस वीडियो में मैं आप सब को रियल मी बड्स T110 एयरबड्स के वन साइड नौट वर्किंग का जो प्रॉलम है उसका सॉलूशन बताने वाला हूं तो इसके लिए आपको करना है क्या सिंपल सबसे पहले आपको अपने दोनों इसके चारजिंग केस में से बाहर निकाल लेना है तो यहां पर हम इन दोनों इयरबड्स को इसके चारजिंग केस में से बाहर निकाल लेते हैं तो दोनों इयरबड्स को इसके चारजिंग केस में से बाहर निकालने के बाद अब आपको करना है क्या है सिंपल यहां पे दोन करके रखेंगे दस सकेंड के लिए तो यहां पर हमारा जो दोनों ही इयर बड़स है इसमें से आप सब को बीप साउंड सुनाई देगा तो उसके बाद आपको करना क्या सिंपल इन दोनों इयर बड़स को इसके चार्जिंग के इसमें रख देना है तो यह चीज मैं आप सब क कंप्लीट हो जाएगा हमने अपना हाथ यहां से हटा देना है तो यहां पर हमें कुछ सकेंड और वेट करना होगा तो जैसे हमारा दस सकेंड कंप्लीट हो जाएगा तो हमने अपना हाथ यहां से हटा देना है तो यहां पर हमारा दस सकेंड कंप्लीट हो चुका है अब हम इस दोनों इयरबर्स को वापस इसके चार्जिंग केस में रख देंगे तो यहां पर हम इन दोनों इयरबर्स को वापस इसके चार्जिंग केस में रख दिये हैं रखने के बाद आपको करना क्या सिंपल यहां पर इसके चार्जिंग केस को हमने बंद कर देना है बंद करने के solve हो जाएगा और अब आपका जो yearbird है वो automatic on होके pairing mode पे आ चुका है अब आप इसे अपने किसी mobile device के साथ easily connect करके चक कर पाऊगे इसमें जो भी one side not working का जो problem था वो solve हो चुका होगा तो गाइज इस तरीके से आप सब अपना real me birds t 110 year birds के one side not working problem को easily तरीके से solve कर पाऊगे अगर आप सब को real me birds t 110 year birds से related और पी कुछ मुझे से पूछना हो तो नीचे comment कर सकते हो मैं आप सब का reply जरूर करूंगा और अगर आप सब यह वीडियो अच्छा लगे तो please वीडियो को एक like कर देना और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चनल पे नई हो तो please चैनल को subscribe करके बाला कन को on कर देना क्योंकि मैं ऐसे ही latest gadgets related वीडियो लेकर आता रहता हूं तो मिलते हैं next वीडियो में आज के लिए बस इतना ही